बच्चों, आज हम काव्य खंड से रैदास के जो पद हैं उनके बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे। जो कवि रैदास जी हैं उनके द्वारा यहाँ पर दो पद हैं। तो कवि ने यहाँ पर अपने आराध्य की यहाँ पर आराधना करते हुए यही स्पष्ट किया है कि उन्हें ईश्वर के नाम की रटना लग चुकी है, वह किसी भी प्रकार अब छूट नहीं सकती। तो यहाँ कवि रैदास जी कहते हैं कि प्रभु को उन्होंने यहाँ पर चंदन, घनश्याम, चांद, दीपक, मोती व स्वामी के समान मानते हुए और स्वयं को उन्होंने पानी, मोर, चकोर, बाती, धागा व दास के समान माना है। तो यहाँ पर उनकी जो भक्ति है वह एक दास्य भाव की भक्ति है। और दूसरे पद में यहाँ कवि रैदास जी ने प्रभु को सबका रक्षक भी माना है। तो उनके अनुसार दुखियों पर दया करने वाले जो उनके स्वामी, परमात्मा रूपी जो स्वामी हैं, उस जैसे व्यक्ति को भी महान बना देते हैं जिसे संसार में लोग अछूत मानते हैं और उनको छूने से वे नफरत करते हैं। तो उसी पर परमात्मा द्रवित होकर के कृपा भी करता है, क्योंकि ईश्वर तो किसी से डरने वाले नहीं हैं, वह नीच को भी ऊंचा बना देते हैं। तो यहाँ कवि रैदास जी कहते हैं कि परमात्मा की जब कृपा होती है, जैसे कि यहाँ पर नामदेव, कबीर, त्रिलोचन, सैनू आदि जैसे निम्न जाति के व्यक्तियों को भी उन्होंने महान बना दिया और उन व्यक्तियों का भी उद्धार किया। तो यहाँ पर उन्हीं के आज हम बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे। इनका जो पहला बहुविकल्पी जो प्रश्न है, कवि ने अपने और इष्ट देव में किस प्रकार का संबंध बताया है? तो इसका है राइट आंसर सेकंड, पानी और चंदन। कवि को राम नाम की रट क्यों नहीं भूलती? मतलब जो उनको रटना लग चुकी है वो उसे क्यों नहीं छोड़ पा रहे हैं? तो इसका जो राइट आंसर है फर्स्ट, कि प्रभु से उनका एकाकार हो गया है। और थर्ड क्वेश्चन है उनका, कवि की भक्ति में किस भाव की प्रधानता है? तो इसका राइट आंसर है दास्य भाव की। वो सेवक हैं उनके और वे उनके स्वामी हैं, तो राइट आंसर थर्ड। प्रश्न घा है, इस पद में किस मत का प्रतिपादन किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है सेकंड है, एकेश्वरवाद का।
और भक्त और भगवान को यहाँ पर किन चीज़ों से तुलना की गई है? चंद चकोर, मोती धागा, सोना सुहागा, तो तीनों से ही की गई है, तीनों ऑप्शन राइट हैं। तो यहाँ पर यहाँ उपर्युक्त सभी राइट आंसर हुआ फोर्थ। कवि की दृष्टि में गरीबों और दीन दुखियों का रक्षक कौन है? तो यहाँ इसका जो राइट आंसर है वो है सेकंड, ईश्वर गरीबों और दीन दुखियों के रक्षक हैं। जब उनका ये गरीब लोग भी अगर उनके नाम का स्मरण करते हैं तो वो उनको उन उनके भी कष्टों को हरते हैं और उनकी रक्षा करते हैं। निम्न कोटि के लोगों को गोविंद किस प्रकार तारते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वो है थर्ड, बिना डरे ऊंच ऊंच बना करके, ऊंचा बनाते हैं, मतलब वो किसी से डरते नहीं हैं, उन्हें किसी का भी डर नहीं है, चाहे वो निम्न जाति का है या उच्च जाति का है, जो भी उनको भजता है, उनके नाम का स्मरण करता है तो उसे वे ऊंचा उठाते हैं। लाल शब्द का प्रयोग यहाँ किसके लिए किया गया है? लाल वैसे ईश्वर के लिए उन्होंने, उनके भक्त रैदास जी ने पुकारा है, लेकिन यहाँ पर ईश्वर भी राइट है, लेकिन सबसे राइट क्या है? सेकंड वाला स्वामी, क्योंकि यहाँ पर एक भक्त और जो एक सेवक है और एक स्वामी की बात हो रही है, तो उन्होंने यहाँ पर राइट आंसर इसका होगा स्वामी सेकंड। उन्होंने अपने स्वामी को लाल कहकर भी यहाँ पर पुकारा है। कवि ने भगवान को किन किन नामों से पुकारा है? तो इसका जो राइट आंसर है गरीब निवाजू, गुसैया, गोविंद, हरजीव, लाल, सबसे पुकारा, तो तीनों ही ऑप्शन राइट हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन यहाँ पर हुआ फोर्थ, उपर्युक्त सभी। प्रस्तुत पद की भाषा क्या है? इसका राइट आंसर है फर्स्ट, ब्रज भाषा का उन्होंने अपने पदों में प्रयोग किया है। तो आप यहाँ पर आपने देखा कि ये जो रैदास जी हैं उन्होंने दोनों पद में क्या-क्या बताया है, पहले पद में क्या बताया है और सेकंड पद में उन्होंने किस चीज़ का वर्णन किया है। तो आप इनके बहुविकल्पी प्रश्नों को इजीली समझ गए होंगे। धन्यवाद।